पंचायत चुनाव के सातवें चरण का मतगणना हुआ खत्म, किसी को मिला खुशी तो किसी को मिला गम। और इधर हेडमास्टर बहाली को लेकर हाई कोर्ट ने सरकार से किया जवाब तलब। और बिहार में शिक्षक नियोजन को लेकर शेड्यूल हुआ जारी। आपको बता दें कि तीसरे चक, चक्र की काउंसलिंग 14 से 22 दिसंबर तक है। और मगध विश्वविद्यालय के वीसी के घर से 75 लाख नगद हुआ बरामद। और पटना संग्रहालय के एक हिस्से में होगी खुदाई। सोनपुर में कारतूसों के साथ पकड़ा गया हथियार तस्कर। सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व जज को सौंपी जांच की निगरानी। हमारी नीतियों और कानूनों में भारतीयता दिखे। दूरदराज क्षेत्रों में बत्तीस हजार किलोमीटर बनेगी सड़कें। और प्रदेश जदयू के सभी प्रकोष्ठों और इकाइयां हुई भंग, जल्द होगा गठन। खादी संस्थानों ने अनुदान से कितना बढ़ाया रोजगार, ब्यौरा तलब हुआ है। शराबबंदी पर बोले प्रतिपक्ष नेता तेजस्वी यादव, अब तक मिला अब तक नहीं मिला हमारे कई सवालों का जवाब। अब सीईओ के साथ राजस्व अधिकारी भी करेंगे म्यूटेशन, यानी कि दखल खारिज। कोरोना से मरे निजी डॉक्टरों के परिजनों को भी मिलेंगे पचास लाख। है एफपीओ को बढ़ावा देने को बनेगी नई नीति। पशुपालकों को लोन को हर शुक्रवार जिलों में मेगा कैंप। और बिजली उपभोक्ताओं को फिक्स्ड चार्ज भी अधिक देना पड़ सकता है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और Magadh Samvaad आप देख रहे हैं। Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम सुबह सवेरे में आप तमाम व्यूअर्स का स्वागत है। सुबह सवेरे में हम खबरों को लेते हैं अखबारों के पन्नों से, अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें। चलिए खबरों की सिलसिला शुरू करने से पहले आपसे आग्रह है कि अगर हमारे इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लें और यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करेंगे। चलिए खबरों की सिलसिला शुरू करते हैं। बिहार में नियोजित शिक्षकों को हेडमास्टर बनाए जाने को लेकर मामला अब तूल पकड़ने लगा है। टीएटी शिक्षकों ने, टीएटी एसटीएटी शिक्षकों ने कोर्ट में अर्जी दाखिल किया है। सूबे के हाई स्कूलों में हेडमास्टर की नियुक्ति के लिए बनी नियमावली को चुनौती देने वाली अर्जी पर पटना हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब तलब किया है। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल तथा न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने टीएटी एसटीएटी पास नियोजित शिक्षक संघ की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई की। सुनवाई के बाद राज्य सरकार को चार सप्ताह के अंदर जवाबी हलफनामा दायर कर अर्जी में उठाए गए सवालों का जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। साथ ही कोर्ट ने कहा है कि नियमावली के तहत हो रही नियुक्तियों का निर्णय केस के अंतिम परिणाम पर निर्भर होगा। यानी टीएटी शिक्षकों ने अर्जी दाखिल की पटना हाईकोर्ट में, जिसके बाद हाईकोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। और अब तभी बहाली प्रधानाध्यापक यानी हेडमास्टर की होगी जब तक केस खत्म नहीं होता है और केस के अंतिम क्षण में जो निर्णय होंगे उसके आधार पर ही बहाली होगी। इधर बिहार पंचायत चुनाव के सातवें चरण का मतगणना खत्म हो गया है। किसी का भाग्य जागा तो किसी को निराशा हाथ लगी है। यानी कि कई ऐसे पद सामने आए हैं जो बिल्कुल नया है। बिल्कुल एक कम उम्र की इक्कीस वर्ष की बच्ची मुखिया बनी है, चर्चा का विषय बना है। सोशल मीडिया पर उसके नामों की चर्चा है। और दूसरी ओर आठवें चरण के मतदान को लेकर प्रक्रिया अब तेज हो गई है। जैसा कि आप जानते हैं कि 24 नवंबर को आठवें चरण का मतदान होना है, जिसकी तैयारी लगातार की जा रही है। मतगणना के बाद आठवें चरण के चुनाव कराने के लिए बिल्कुल निर्वाचन आयोग तैयार है। इधर अब बात कर लेते हैं शिक्षक बहाली को लेकर। शिक्षक बहाली को लेकर अभ्यर्थियों का हमेशा जोश बढ़ा हुआ है, यानी कि मांग की जा रही है कि शिक्षक बहाली शीघ्र हो, लेकिन अब तक एक भी बहाली नहीं हो पाई है, जिससे शिक्षक अभ्यर्थियों में असंतोष की भावना है। तीसरे चक्र, शिक्षक नियोजन के तीसरे चक्र की काउंसलिंग 14 से 22 दिसंबर तक होगी। प्रारंभिक शिक्षकों में यानी कक्षा एक से लेकर आठ तक की नियुक्ति के लिए काउंसलिंग की तिथि शिक्षा विभाग ने अब तय कर दी है। 14 से 22 दिसंबर तक जिला मुख्यालयों में अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की जाएगी। करीब 1400 नियोजन इकाइयों में लगभग 13,000 पदों के विरुद्ध यह नियुक्ति होनी है। थोड़ा सा आप शेड्यूल जान लें, लेकिन उससे पहले 14 नियोजन इकाइयों में लगभग 13,000 पदों के विरुद्ध यह नियुक्ति होनी है। पंचायत नियोजन इकाई 22 दिसंबर को कक्षा एक से पाँच तक के लिए करेगी। और नगर निकाय की अगर बात कर ले तो 14 दिसंबर कक्षा छः से आठ के सामाजिक विज्ञान और नियोजन इकाई में काउंसलिंग की तिथि हम बताते रहे पंद्रह दिसंबर कक्षा छः से आठ के गणित विज्ञान और भाषा के लिए होगा। सोलह दिसंबर को कक्षा एक से पाँच तक के लिए होगा। और प्रखंड नियोजन इकाइयों की तिथि है सत्रह दिसंबर कक्षा छः से आठ के सामाजिक विज्ञान, अठारह दिसंबर को कक्षा छः से आठ तक के लिए गणित विज्ञान और भाषा की होगी और बीस दिसंबर को कक्षा एक से पाँच तक के लिए होगा। तो यह था शिक्षक नियोजन का शेड्यूल। लेकिन शिक्षकों, शिक्षक अभ्यर्थियों का मानना है कि जब तक हमें नियोजन के लिए पत्र, नियुक्ति पत्र नहीं मिल जाता है तब तक हमें विश्वास नहीं है कि हमारी बहाली भी होगी, क्योंकि सरकार हमेशा, शिक्षा विभाग हमेशा शिक्षकों की नियुक्ति जो है लटकाते चली आ रही है और फिर हमें लग रहा है कि यह भटक कर शायद ना रह जाए। लेकिन अब सरकार बहाली करने के मूड में दिखने लगी है, यानी कि सभी जो बहाल हुए हैं, जिनकी नियुक्ति हुई है, काउंसलिंग हुआ है, उनको शीघ्र ही नियुक्ति पत्र देने की भी तैयारी चल रही है। इधर एक बड़ी खबर सामने आई है, खरीद घोटाला।
यानी कि अभियान तेज है कलंक के खिलाफ। 30 करोड़ के भ्रष्टाचार मामले में एसबीयू की कार्रवाई, गया, बोधगया और गोरख गोरखपुर में तीन ठिकानों पर छापे। मगध विश्वविद्यालय के वीसी के घर से 75 लाख नगद बरामद किए गए हैं। पाँच लाख की विदेशी मुद्रा भी इसमें शामिल है। पंद्रह लाख के जेवर बरामद बरामद एक करोड़ की जमीन के कागजात के साथ बैंक खातों का भी पता चला है। रिश्तेदारों के फर्म फर्म से दिखाई गई है खरीदारी। गोरखपुर से मिले हैं जमीन के कई कागजात। मगध विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करोड़ों के घोटाले में फंस गए हैं। विश्वविद्यालय में खरीदारी के नाम पर 30 करोड़ रुपए से अधिक के दुरुपयोग को लेकर बुधवार को विशेष निगरानी इकाई एसबीयू ने उनके तीन, तीन ठिकानों पर छापेमारी की। गया स्थित आवास, बोध गया के कार्यालय और गोरखपुर स्थित घर की भी तलाशी ली गई है। गोरखपुर के घर से 70 लाख नगद, करीब 5 लाख की विदेशी मुद्रा और 15 लाख रुपए के जेवर भी बरामद किए गए हैं। पटना संग्रहालय के एक हिस्से में होगी खुदाई। मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने कहा कि पाटलिपुत्र एक ऐतिहासिक स्थल है। पुरातात्विक दृष्टिकोण से पटना संग्रहालय के स्थल काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसको देखते हुए पटना संग्रहालय के पास के हिस्से में खुदाई कराना आवश्यक है। इधर सोनपुर में कारतूसों के साथ पकड़ा गया हथियार तस्कर और सुप्रीम कोर्ट ने पूर्व जज को सौंपी जांच की निगरानी। तीन आईपीएस इसमें है शामिल। हमारी नीतियों और कानूनों में भारतीयता दिखे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सांसदों से लेकर आम जन तक से अपने कर्तव्यों को प्राथमिकता देने की अपील की है और कहा है कि आज़ादी के बाद जिस जिस गति से देश का विकास हुआ है उसे कई गुना और रफ्तार देने का मूल मंत्र यही है। इधर दूरदराज क्षेत्रों में बत्तीस हजार किलोमीटर सड़कें बनेगी, यह दिल्ली से निकलकर खबरें आई है, कैबिनेट का फैसला है। और बिहार में छियालीस प्रतिशत बच्चे पढ़ाई में करते हैं स्मार्टफोन का उपयोग। अगली खबर की हम बात कर ले तो प्रदेश जदयू के सभी प्रकोष्ठों और निकाय इकाइयां भंग, जल्द होगा इसका गठन। लोकसभा और विधानसभा प्रभारी का भी पद से हटाए गए हैं, शीघ्र होगा प्रकोष्ठों और इकाइयों का पुनर्गठन। उमेश कुशवाहा का यह बड़ा बयान है। और शक्ति है खादी संस्थानों ने अनुदान से कितना बढ़ाया रोजगार, ब्यौरा तलब किया गया है। सीएम ने लिया बस स्टैंड स्थल का जायजा, पटना में एक और बस स्टैंड बन सकता है। सरकारी विद्यालयों में नामांकन का बढ़ा क्रेज, असर 2021 का रिपोर्ट है। कोरोना से मरे निजी डॉक्टरों के परिजनों को भी 50 लाख की मुआवजा। सीओ के साथ राजस्व अधिकारी भी करेंगे अब दाखिल खारिज। जानकारी नहीं होने पर कोई भी बना सकता है बेवकूफ़ है। विभाग के प्रमुख सचिव विवेक कुमार सिंह ने कहा है कि भू राजस्व सर, राज्य सरकार की जिम्मेवारी है, यानी कि दखल खारिज कराने का राज्य सरकार की जिम्मेवारी है। शराबबंदी पर मेरे एक भी सवाल का जवाब नहीं मिला है, तेजस्वी यादव बोले कि मेरे द्वारा कई सवाल ठोके गए हैं लेकिन एक भी सवाल का जवाब नहीं मिल पाया है।
एफपीओ को बढ़ावा देने को बनेगी नीति। पशुपालकों के लोन को हर शुक्रवार जिलों में लगेगा मेगा कैंप और बिजली उपभोक्ताओं को फिक्स्ड चार्ज भी अधिक देना पड़ सकता है। संजय जायसवाल को मिली बड़ी राहत। राज्य उपभोक्ता आयोग ने प्रदेश भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल को राहत देते हुए उनके खिलाफ दायर अपील को खारिज कर दिया है। तो यह थी आज की कई बड़ी खबरें और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।